सभी साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पंजाब पुलिस कांस्टेबल की न्यू वैकेंसी के बारे में। तो आप सभी को बता दें 1800 प्लस न्यू वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है, जिसके लिए मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। पूरी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को मिलने वाली है, तो वीडियो को आप लास्ट तक ध्यान से जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन मिल पाए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक जॉब अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और पूरी जानकारी आप सभी को इस भर्ती के बारे में देते हैं। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि सबसे पहली बात तो आप सभी को ये क्लियर हो गया कि इसकी टोटल 1800 वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें आपकी डिस्ट्रिक्ट पुलिस की और जो आर्मड पुलिस होती है उसकी वैकेंसी निकाली गई है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस की 1000 वैकेंसी होने वाली है और आर्मड पुलिस की आपकी 800 वैकेंसी रहने वाली है। इसके लिए अगर हम बात करें कि यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका क्या होना चाहिए, तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे constable district and armoured police जो आपकी रहेगी दोनों ही कैडर के लिए सेम क्वालिफिकेशन यहाँ पे रखी गई है। तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपकी टेन प्लस टू होनी चाहिए, यानी कि ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए। तो मेल एंड फीमेल दोनों के लिए सेम क्राइटेरिया रहेगा। अगर आप एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं तो ex serviceman candidate tenth pass भी अप्लाई कर सकते हैं। तो एक्स सर्विसमैन के लिए टेंथ पास और बाकी का जो भी सिविलियन वाले कैंडिडेट होंगे वो ट्वेल्थ पास के साथ इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करें एज क्राइटेरिया की, तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि मिनिमम जो आपकी एज होनी चाहिए वो 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम 28 साल तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे अगर हम बात करें तो उम्र की गणना फर्स्ट जनवरी 2024 से आपकी उम्र की गणना होगी। इसी दिन आपकी मिनिमम और मैक्सिमम एज काउंट की जाएगी। अब अगर आगे बढ़े तो आगे यहाँ पे देख लेते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में। तो यहाँ पे चेस्ट का कोई क्राइटेरिया नहीं दिया गया है, केवल हाइट का क्राइटेरिया यहाँ पे दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट एंड आर्मड पुलिस जो आपकी रहेगी दोनों के लिए सेम क्राइटेरिया रहने वाला है। अगर हम मेल कैंडिडेट की लंबाई की बात करें तो एक सौ सत्तर दशमलव दो सेंटीमीटर लंबाई मेल की होनी चाहिए और अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपकी लंबाई एक सौ सत्तावन दशमलव पांच सेंटीमीटर लंबाई आपकी होनी चाहिए, तो आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर यहाँ पे हम बात करें तो तीन स्टेज में आपकी भर्ती कंप्लीट होती है। पहला जो स्टेज होता है उसमें आप सभी का एमसीक्यू टाइप का पेपर आता है, जो कि आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है, यानी कि सीबीटी एग्जामिनेशन आप सभी का होता है। इसके अलावा स्टेज टू में जो आप सभी का होता है, स्टेज टू में यहाँ पे आप देखेंगे जैसे कि आपका पीएसटी हो गया, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट हो गया, ये सारी चीजें आप सभी की यहाँ पे करवाई जाती हैं। इसके अलावा नंबर थर्ड पे जो आप सभी का आता है उसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया जाता है। तो ये तीन स्टेज में आपकी पूरी भर्ती यहाँ पे कंप्लीट होती है। पहली स्टेज यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड जो एग्जामिनेशन होता है इसमें दो पेपर आप सभी के करवाए जाते हैं। पहला पेपर जो आप सभी का होता है इसमें आप सभी के टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं, हर एक के लिए एक नंबर आप सभी को दिया जाता है। और जो दूसरा पेपर होता है वो आप सभी का यहाँ पे पंजाबी लैंग्वेज का होता है, जो कि क्वालिफाइंग नेचर का होता है, जिसमें टोटल आप सभी को यहाँ पे फिफ्टी क्वेश्चन दिए जाते हैं। इसके लिए हर एक के लिए एक नंबर आप सभी को दिया जाएगा और साथ ही में यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मिनिमम मार्क्स आपको लेके आने पड़ेंगे, यानी कि पच्चीस मार्क्स आप सभी को यहाँ पे लेके आने हैं।
अगर आप 25 मार्क्स नहीं लेके आ पाते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई माने जाएंगे। साथ ही में फाइनल मेरिट लिस्ट में इसका कोई भी रोल नहीं रहता है। फाइनल मेरिट लिस्ट केवल आपकी रिटन एग्जामिनेशन का जो पेपर वन है 100 मार्क्स इसी में से आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है। ये जो आपका सेकंड वाला पेपर है केवल क्वालिफाइंग नेचर का है, क्योंकि यहाँ पे आप सभी की पंजाबी लैंग्वेज चेक की जाती है जो कि मैट्रिकुलेशन स्टैंडर्ड की यहाँ पे होती है। तो यहाँ पे अगर इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप सभी को सिलेबस बताया गया है, तो सिलेबस आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पे टोटल जो आपका पेपर बन रहेगा जो कि दो घंटे का आपका होता है, जिसके लिए हंड्रेड मार्क्स आपको दिए जाते हैं और आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग भी नहीं होती है और कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है। तो जहां पे आप देख सकते हैं पहला सब्जेक्ट आपका जनरल जनरल अवेयरनेस का रहता है 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स। दूसरा आपका मैथमेटिक्स का रहता है 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स। नंबर थर्ड आपका मेंटल एबिलिटी और लॉजिकल रीजनिंग का रहता है 20 क्वेश्चन 20 मार्क्स। नंबर फोर जो सब्जेक्ट रहता है वो इंग्लिश लैंग्वेज का रहता है 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स। पंजाबी लैंग्वेज का क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स। और डिजिटल लिटरेसी एंड अवेयरनेस के बारे में आपको पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसके लिए पांच नंबर आप सभी को दिए जाते हैं। और पेपर टू आप सभी का जो रहता है मैंडेटरी रहता है, जो कि क्वालिफाइंग नेचर का है पंजाबी लैंग्वेज का, जिसमें आपको 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 50 नंबर दिए जाएंगे, 25 नंबर आपको मिनिमम लेके आने होंगे इससे क्वालिफाई करने के लिए। बाकी का जो मेरिट बनेगी वो पेपर वन जो आपका 100 मार्क्स रहेगा उसके बेसिस पे आपकी फाइनल लिस्ट बनेगी। इसके अलावा अगर यहाँ पे हम बात करें फिजिकल के बारे में तो फिजिकल ऑलरेडी जैसा पीएसटी है जिसमें आपकी लंबाई देखी जाती है, तो लंबाई ऑलरेडी मैंने आपको क्लियर कर दी है। साथ ही में अगर यहाँ पे पीईटी जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है, इसमें आपकी टोटल तीन स्टेज होती है। पहला आपकी होती है रनिंग, दूसरा होता है लॉन्ग जंप, तीसरा होता है हाई जंप। और साथ ही में हाइट मेजरमेंट होता है, चेस्ट मेजरमेंट यहाँ पे नहीं किया जाता है, केवल यहाँ पे हाइट मेजरमेंट आप सभी का रहेगा। तो ये तीन स्टेज की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपको क्लियर किया गया है कि 1600 मीटर की जो रनिंग रहेगी वो 6 मिनट 30 सेकंड में आपको पूरी करनी होती है 1600 मीटर की रनिंग। इसी के साथ जो लॉन्ग जंप होती है वो कितनी होती है, 3.8 मीटर आपकी रनिंग या सॉरी लॉन्ग जंप आप सभी की रहती है। और साथ ही में जो हाई जंप होती है उसके लिए 1.1 मीटर आप सभी को long jump sorry high jump यहाँ पे करनी होती है। और इसके लिए तीन तीन चांस आपको दिए जाते हैं। लॉन्ग जंप हो जाएगी 3.8 मीटर और हाई जंप हो जाएगी 1.10 मीटर। इसके अलावा अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो फीमेल कैंडिडेट की जो रनिंग रहेगी 800 मीटर की रनिंग रहेगी और ये कंप्लीट आप सभी को करनी होगी चार मिनट में। तो चार मिनट का समय दिया जाता है। और लॉन्ग जंप की अगर बात करें तो तीन मीटर लॉन्ग जंप यहाँ पे पूरी करनी होती है तीन मीटर तीन चांस में। इसी के साथ हाई जंप जो होती है 0.95 मीटर यहाँ पे हाई जंप यहाँ पे होती है फीमेल कैंडिडेट के लिए, जिसके लिए तीन चांस दिए जाते हैं। तो ये आप सभी का पूरा यहाँ पे फिजिकल हो गया। तो फिजिकल आपको क्लियर हो गया होगा। लंबाई मैंने ऑलरेडी आप सभी को क्लियर कर दी है, जिसमें आप सभी को बताया था एक सौ सत्तर दशमलव दो सेंटीमीटर लंबाई होनी चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन दशमलव पांच सेंटीमीटर यहाँ पे फीमेल के लिए लंबाई होनी चाहिए। अब अगर आगे बात करें तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन फीस है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो पाँच सौ रुपए एप्लीकेशन फीस और छह सौ पचास रुपए एग्जामिनेशन फीस, टोटल ग्यारह सौ पचास रुपए आपको पे करने होंगे। साथ ही में अगर आप एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं तो पाँच सौ रुपए केवल आपको फीस पे करनी है, कोई भी एग्जामिनेशन फीस आपको नहीं देनी है। अगर जो भी पंजाब स्टेट के एससी और एसटी कैंडिडेट हैं उन्हें केवल यहाँ पे पाँच सौ रुपए एप्लीकेशन फीस और डेढ़ सौ रुपए एग्जामिनेशन फीस देनी है, यानी कि टोटल छह सौ पचास रुपए। और जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उन्हें पाँच सौ रुपए एप्लीकेशन फीस और एग्जामिनेशन फीस केवल डेढ़ सौ रुपए यहाँ पे देनी होगी, यानी छह सौ पचास रुपए यहाँ पे देनी होगी। अगर एप्लीकेशन फीस की बात करें तो काफी ज्यादा है। तो ऐसे कैंडिडेट जो आउट ऑफ पंजाब के हैं उनके लिए यहाँ पे ग्यारह सौ पचास रुपए फीस रखी गई है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें पंजाब पुलिस के लिए तो यहाँ पे आपको डिटेल्स बता दी गई है। उनतीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को इसका नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। एडवर्टीजमेंट नंबर यहाँ पे देख सकते हैं। साथ ही में ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो डेट है वो चौदह मार्च से आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे शाम के सात बजे से। और साथ ही में जो आपकी लास्ट डेट रहेगी वो रहेगी चार अप्रैल ग्यारह बज के पचपन मिनट शाम के रात के ग्यारह बज के पचपन मिनट तक आप अप्लाई कर सकते हैं, चार अप्रैल दो हज़ार चौबीस। यहाँ पे हेल्प डेस्क नंबर भी आप सभी को दिया हुआ है, जहां पे आपको कोई दिक्कत आती है तो आप कॉल करके कंफर्म कर सकते हैं, तो आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। तो ये पंजाब पुलिस की जो भी डिटेल्स हैं वो मैंने आपको शेयर कर दी है। उम्मीद करता हूं कि पंजाब पुलिस कांस्टेबल के बारे में कोई भी डाउट अब आपको नहीं बचा होगा। हाँ, साथ, साथ ही में एक और डिटेल यहाँ पे रह गई है, वो मैंडेटरी क्वालिफिकेशन वाली जो चीज है, जो कि मैंने ऑलरेडी आप सभी को बता दी है कि इसका पेपर टू रहता है, वो इसी का आपका पेपर होता है। तो यहाँ पे आप सभी को बताया गया है, apart from the above mention qualification all candidate must have passed matriculation examination with Punjabi as one of the compulsory or elective subject or any other equivalent examination in Punjabi language. तो यहाँ पे आप सभी को बता दिया गया है कि यहाँ पे आप सभी के पास फर्स्ट जनवरी दो हज़ार चौबीस से पहले टेंथ में आपके पास यहाँ पे पंजाबी सब्जेक्ट कंपलसरी यहाँ पे होना चाहिए, या फिर आपका कंपलसरी के साथ साथ अगर आपने इलेक्टिव सब्जेक्ट भी रखा हुआ है तो भी आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो ये एक और यहाँ पे कंडीशन रखी गई है, तो ये भी आपको फुलफिल करनी होगी। बाकी की पूरी डिटेल आपके साथ शेयर कर दी है। तो अगर आप पंजाब पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप इसके लिए जाके अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन जैसे ही अप्लाई होगा आप सभी को टेलीग्राम के माध्यम से आप सभी को अपडेट कर दिया जाएगा। तो टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन जरूर कर लेना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।